Yes, DTA Bhagalpur is back again. आइए मित्रों, पर्यावरण अध्ययन, एनवायरमेंटल स्टडीज, CTET-2012 के प्रीवियस ईयर प्रश्नों को देखते हैं। प्रश्न संख्या फर्स्ट है, रोहन के विद्यालय में एक विज्ञान का आयोजन किया गया था। इसका आयोजन एक उद्देश्य के साथ किया गया था। आपके विचार से कौन सा उद्देश्य सर्वाधिक उपयुक्त है? आखिर विज्ञान का आयोजन, प्रोजेक्ट वर्क वगैरह क्यों करवाया जाता है? ताकि बच्चे में आए क्या? सृजनात्मकता, कल्पना परकता। सृजनात्मकता क्या होती है? क्रिएटिविटी, नए विचार, नई रचना शक्ति आती है बच्चे में। सृजनात्मकता, रचनात्मकता, सृजन करना, ज्ञान का नवीनीकरण, इमेजिनेशन, कल्पना परकता आती है, लॉजिकल थिंकिंग, तार्किकता विकसित होती है। क्यों नहीं बेहतरीन विकल्प होगा शिक्षार्थी के लिए, विद्यार्थियों के लिए सृजनात्मक माध्यम उपलब्ध कराना। अभिभावक को संतुष्ट करना हमारा यही लक्ष्य है क्या? विद्यालय का नाम प्रसिद्ध करना, बताइए। व्यवसाय नहीं चलेगा। चलिए फोर नंबर आंसर। कांसा ब्रॉज के विषय में, जो ब्राश वगैरह होता है, जिसका उपयोग गोलकुंडा के किले में मिली तोप में किया गया था। तो कांसा जो होता है कॉपर प्लस जस्ता वगैरह मिश्रण होता है, तो गोली वगैरह में प्रयोग करते हैं। कांसा वगैरह हजारों साल से प्रयोग हो रहा है। बर्तन वगैरह घरों में आपने देखा होगा, शादी ब्याह में नहीं दिया जाता था तिलक दहेज में कांसा के बर्तन, वही तो गप है साहब। तोप में भी प्रयुक्त होता था। तो सही कथन चुनिए। तो कांसा, अच्छा आदिवासी लोग भी प्रयुक्त करते थे कांसा वगैरह। कांसा, तांबा तथा टीन का मिश्र धातु। यस, तांबा टीन तथा टीन का और तांबा कॉपर का मिश्र धातु होता है। कांसा तांबा तथा प्लेटिनम की मिश्र धातु है। प्लेटिनम की नहीं साहब, कांसा एक तत्व है, नहीं। कांसा तांबा कॉपर तथा जस्ता की मिश्र धातु है। चलिए उत्तर क्या हो गया? एक नंबर। नेक्स्ट, प्रयोग और प्रयोगात्मक कार्य करते हुए श्यामा की निष्पादन कक्षा में सर्वश्रेष्ठ होता है। उसे बहुत सृजनात्मक शिक्षार्थी माना जाता है, इसलिए वह डैश के द्वारा संकल्पनाओं को सीखती है। सृजनात्मक विद्यार्थी है, कैसा है? क्रिएटिव है। तो अर्थात तो किस विकल्प के साथ जाएंगे?
अपसारी चिंतन। अपसारी चिंतन क्या होती है? डाइवर्जेंट थिंकिंग, मुक्त अंत वाले चिंतन, खुले अंत वाले, जो सीमित न हो, जो अभिसारी न हो, कन्वर्जेंट न हो, जो सीमित अंत, बंद अंत वाला, ऐसा नहीं, खुले अंत वाला और रूढ़िवाद। और यही हमारा उत्तर हो जाएगा, अपसारी चिंतन। अभिसारी तो नहीं साहब, अभिसारी क्या होता है? सीमित कर देना, एक सीमित दायरे में बांध देना। One will be the right answer. Alberuni जिस देश से आया था, लीजिए अलबरूनी किस देश से आया था? तो उज्बेकिस्तान से आया हुआ था। ये तो फैक्ट्स हैं। नीचे दिए गए एक्सप्रेस ट्रेन टाइम टेबल कुछ अंश दिया गया, लीजिए साहब। सूरत मडगांव के बीच की दूरी दिया गया है। अब लीजिए, इतना किलोमीटर, इतना घंटे, इतना घंटे, माने उपरोक्त सूचित सूचित ट्रेन द्वारा इस दूरी को तय करने में लगा समय क्रमशः है। देखें, सूरत समय 530 इधर किलोमीटर है, मडगांव यहाँ पर 1590, तो कितना किलोमीटर हुआ साहब? 1590 में माइनस कर लेते हैं, 1590 में माइनस कर लिया जाए इस 530 को, तो कितना आ गया? 979 किलोमीटर, यानी थ्री ऑप्शन या फोर ऑप्शन होगा हमारा। अब देखें टाइम को, देख पा रहे हैं समय प्रस्थान किया था सोलह बीस, यानी चार बजकर बीस मिनट पीएम में, दोपहर बाद में शाम के समय में। सोलह का मतलब यही होता है ना, अपराह्न, प्राइम मेरिडियन पीएम, और नहीं तो चार बीस लिखा रहता यदि एएम होता तो। अब सोलह बीस सात पैंतालीस सुबह पहुंचता है, सोलह बीस से सात पैंतालीस, पैंतालीस नहीं लेंगे पैंतीस लेंगे, यानी पैंतीस में ही ना पहुंच गया। पहुंचने का समय, यहां से प्रस्थान का समय लीजिए, क्योंकि समय जो लगेगा पहुंचने में उसी को हम लोग काउंट करेंगे ना। तो सोलह बीस सात पैंतीस, सोलह बीस से सात पैंतीस, पैंतीस कितना हो जाएगा? पंद्रह घंटे पैंतीस मिनट, पंद्रह घंटे पैंतीस मिनट इधर, पंद्रह घंटे और पंद्रह मिनट, यस पंद्रह घंटे पंद्रह मिनट निकालेंगे तो ये फिर जो है तीसरा नंबर विकल्प हमारा उत्तर हो जाएगा।
एक पब्लिक स्कूल में प्रत्येक कक्षा में लगभग दो से तीन बच्चे विशेष आवश्यकता वाले हैं। विशेष आवश्यकता वाले बच्चे हैं, चाहे तो वह एवरेज बुद्धि से कम हो या ज़्यादा हो। विशेष आवश्यकता वाले बच्चे अर्थात जो दिव्य बच्चे हैं, दृष्टि बाधित बच्चे हैं, जो क्या है, विशेष आवश्यकता वाले बच्चे हैं। तो कुछ बच्चे शारीरिक या मानसिक रूप से रिटार्डेड हैं, विकलांग हैं, बाधित हैं। ये बच्चे अन्य बच्चों के साथ उसी कक्षा में एक साथ पढ़ते हैं। उपरोक्त पब्लिक स्कूल में किसका अनुपालन है? तो समावेशी कक्षा का। समावेशी कक्षा में क्या होता है साहब? सभी बच्चे एक ही छत के नीचे अध्यापन कार्य करवाया जाता है। दृष्टि बाधित, सृजनात्मक, मूढ़ बुद्धि के बालक। जॉन डीवी की अवधारणा inclusive classroom, inclusive education, four number. चाहे उच्च वर्ग हो, निम्न जाति हो, सबको एक ही छत के नीचे साथ साथ पढ़ाना, जिससे सहयोगात्मक कोलैबोरेटिव लर्निंग का विकास होता है। राष्ट्रीयता, मौलिकता, देशपरकता, सामाजिक गुणों का विकास होता है। घर्षण के विषय में फ्रिक्शन लीजिए, फ्रिक्शन पे चर्चा करना है। जो हम लिखते हैं तो वह भी क्या है, कागज और कॉपी के बीच में क्या होता है, फ्रिक्शन एनर्जी काम करती है, तभी तो हो पाता है ऐसा। एक नंबर हमारा सही है। हम पेन की नोक और कागज के बीच घर्षण होने के कारण ही लिख पाते हैं, फ्रिक्शन के कारण ही। हम फर्श पर अपने पैरों, हमारे पैरों के घर्षण कर चल पाते हैं। यस, घर्षण के कारण। घर्षण यदि कम होगा तो स्लिप करके गिर जाएँगे, घर्षण ज्यादा होगा तो चल ही नहीं पाएँगे, मीडियम रहता है। तो यह भी सही है। अब कहता है ऊर्ध्वाधर फेंकी हुई ऊपर, ऊर्ध्वाधर यानी सीधे वर्टिकली फेंका हुआ गेंद, कोई गेंद घर्षण के कारण ही हमारे पास वापस लौटती है। वायु से क्या होता है, घर्षण। उल्का पिंड वगैरह भी आप देखते हैं जल उठता है तो घर्षण के कारण ही ना। घर्षण के कारण हम किसी गतिशील वाहन को ब्रेक लगाकर रोकते हैं, इनमें सही उदाहरण है। घर्षण के कारण किसी वाहन को ब्रेक, ब्रेक लगा करके रोकते हैं। अब देखिए, घर्षण के कारण वाहन को ब्रेक लगाते हैं तो वह तो लौह तत्व वाला उपकरण भी मेन रूप से मैंडेटरी होता है ना। तो ए बी सी भी, ये तीनों दमदार उत्तर होंगे आपके, और डी कुछ हद तक सही हो सकते हैं, है ना। लोहे और पहिए के बीच में घर्षण करता है काम, लेकिन ऑप्शन मौजूद नहीं है ए बी सी डी, तो हमें ए बी सी को लेकर के चलना होगा, जो कि हमारा बेहतरीन उत्तर होगा।
अरे ना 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 ना, ये सी नंबर आप ध्यान से देखें, न्यूटन्स लॉ जो होता है ना उस पे काम करेगा कि गुरुत्वाकर्षण शक्ति जो होती है पृथ्वी की, ऊपर गेंद फेंकते हैं तो नीचे खींच लिया जाता है, ग्रेविटेशन एनर्जी, ग्रेविटेशनल फोर्स। तो सी नंबर हमारा यहाँ कट जाएगा, ए बी और डी को उत्तर लेना होगा। ए बी डी दो नंबर विकल्प में है, two will be the right answer. आठ नंबर पश्मीना शॉल से संबंधित है। पश्मीना शॉल आप जानते हैं छह स्वेटर स्वीट स्वेटरों के बराबर होता है, छह बहुत पतला होता है। पश्मीना नामक बकरियों से प्राप्त किया जाता है, लगभग 250 घंटे लगते हैं निर्मित करने में। फोर नंबर उत्तर होगा छः घंटे और 250 मिनट, 250 समय लगता है, घंटे लगते हैं, और छह स्वेटरों के बराबर, छह चादरों के बराबर, शॉल के बराबर होता है। नेक्स्ट, सरिता की शिक्षिका उसे विभिन्न सामूहिक गतिविधि, कोलेबोरेटिव एक्टिविटी दिया जाता है, बच्चे समूह में कार्य करते हैं, तो इससे क्या होगा बच्चे में? हाँ देखें, पूरा प्रश्न पढ़ें। सामाजिक गतिविधि के रूप में सीखना, कोलेबोरेटिव लर्निंग, और वाइगोत्स्की के अनुसार भी सामाजिक सांस्कृतिक अंतःक्रिया, सोशियो कल्चरल इंटरेक्शन, कोरिलेशन। तो सामाजिकता के गुणों का सहयोगात्मक गुण विकसित होंगे, राष्ट्रीयता, देशभक्ति, एकता, अखंडता, सौहार्द्रता की भावना विकसित होगी। निपेंथिस पौधा लीजिए, घटपर्णी पौधा है निपेंथिस, विशेषतया मेघालय में, ऑस्ट्रेलिया में, ऑस्ट्रेलिया वगैरह में पाया जाता है। इंडोनेशिया, मेघालय, ऑस्ट्रेलिया, भारत के मेघालय में पाया जाता है विशेष रूप से। निपेंथिस घड़े जैसा मुंह होता है, पत्तियां वगैरह से जो है ढक जाता है, ढका रहता है, और एक सुगंध होता है विशेष प्रकार का, और छोटे कीड़े मकोड़े, चूहे वगैरह आदि आते हैं और इसमें फंस जाते हैं, मुंह बंद कर देता है अपना। कहानी के लिए रहे मेघालय। और ऐसा क्यों करते हैं? नाइट्रोजन की पूर्ति के लिए। उसे चुनिए जो अन्यों से भिन्न है, जो अलग है उसका चुनाव करना है। स्कूल में दोपहर का पका हुआ भोजन उपलब्ध कराने में आर्थिक रूप से कम आ, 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 आर्थिक रूप से कमजोर बच्चों के लिए निःशुल्क कोचिंग चलवाना, कोचिंग चलाना, ये कौन सी बात है। पुरानी झीलें निर्मित करने में, विशेष रूप से सक्षम बच्चों को सीखने में मदद करने में, ये क्या?
हाँ अब सही है। उसे चुनिए जो अन्यों से भिन्न है, जो अलग है। तो ग्रीस, पेट्रोल, कोयला नहीं, कोयला नहीं, पैराफिन मोम जो होता है, ये एक ही प्रक्रिया से निकाले जाते हैं। और कोयला वगैरह क्या होता है, लकड़ियों के जलने से प्राप्त होता है, जबकि यह केरोसिन तेल से ही प्राप्त होता है। यह तीनों तो हमारा थ्री नंबर भिन्न होगा, अलग होगा, और यही उत्तर होगा कोयला। बिहार के गाँव में बहुत से किसान अतिरिक्त धन कमाने के लिए मधुमक्खी पालकर, मधुमक्खी पालन कहाँ साहब, मधुमक्खी पालन जो है, लीची का फूल कब खिलता है तो फरवरी महीने में। अक्टूबर से दिसंबर सबसे अच्छा काल माना जाता है मधुमक्खी का, क्योंकि अंडे देने का काल होता है। और यहाँ दो नंबर हमारा उत्तर होगा, सबसे अच्छा समय तो अक्टूबर से दिसंबर। एक ही तरह के फसल बार बार उगाने और बहुत से रसायनों के उपयोग करने से तो मृदा क्या होगी, बंजर होती चली जाएगी। इसलिए तो फसल चक्रण वगैरह अपनाने कहा जाता है। बंजर हो जाएगी, सीधी सी बात है। और फोर नंबर हमारा उत्तर हो जाएगा, बाकी विकल्प नहीं। निम्नलिखित में लेह और लद्दाख के मकान की विशेषताएं। लेह लद्दाख जो है साहब, जैसे चांगथांग जनजाति के बारे में भी दिया जाता है आपका, है ना। तो लेह लद्दाख पेड़ के तने से बनी लकड़ी की ढालू छतें। हाँ जी, बर्फबारी होती है बहुत ज़्यादा तो ढालू छत बनाया जाता है ताकि बर्फ स्लाइड करके नीचे गिर जाए, है ना। निचली मंजिल में कोई खिड़की नहीं, मतलब खिड़की नहीं होती है, निचली मंजिल में पशु वगैरह रखते हैं। और जब काफ़ी बर्फबारी होती है तो निचली मंजिल में पशुओं के साथ व्यक्ति मनुष्य भी रहने लगते हैं। और जब धूप का समय हो जाता है तो फिर ऊपर चले आते हैं। पत्थर, मिट्टी और चूने से बनी दीवारें, पत्थरों से दीवार बनी होती है, साथ ही साथ मिट्टी नहीं, मिट्टी वगैरह तो राजस्थान में है, कटीली झाड़ियों से छतें बनी होती हैं। लकड़ी का फर्श होता है, मतलब लकड़ी क्या है ना, ठंड को ज्यादा अवशोषित नहीं करता है। लकड़ी के घर पाए जाते हैं लद्दाख में। तो ए, बी और डी, और two will be the right answer. Next, Tarun Bharat Sangh नामक समूह संबंधित है। तो तरुण भारत संघ साहब ना, ये पुरानी झील जो थी उसको पुनर्निर्मित करने से संबंधित है। पुनर्निर्मित तरुण भारत संघ पुरानी झील आदि बावड़ी वगैरह ये सबको मरम्मत करने से, उस सबको पुनर्निर्मित करने से संबंधित है। इसका संगठन, इसका गठन जो हुआ था 1975 में हुआ था राजस्थान, राजस्थान वगैरह, है ना। जयपुर में अग्नि पीड़ितों की सहायता के लिए किया गया था, राजस्थान के जयपुर वगैरह में।
अग्नि पीड़ित वगैरह सहायता करने के लिए। ये लगभग पैंतीस सालों से मतलब वीरान जंगल में हरियाली को वापस लाने का प्रयास कर रही है। हमारा यहाँ पर तीसरा नंबर उत्तर हो जाएगा। 1975 में स्थापना हुई थी जो पुरानी झीलें हैं उसके पुनर्निर्माण के लिए, पुरानी झीलें पुनर्निर्मित करने में। स्कूल में दोपहर का भोजन मिड डे मील नहीं, आर्थिक रूप से कमजोर नहीं साहब, विशेष रूप से सक्षम, ये क्या बातें हो गई। एकदम DTA Bhagalpur Divyansh teachers academy के लोगों को बुर्बक बनाइले है का हो हाँ? साफे एकदम बोके बुझता है। बताइए, आप लोग तो छक्का छुड़ा दीजिएगा ऐसा क्वेश्चन। अगली वीडियो में दोस्त मिलेंगे दमदार प्रश्नों के साथ, तब तक के लिए विदा दीजिए, मिलते हैं पुनः। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।